सियासी गलियारों के बीच आज एक ऐसी खबर आई जिसने हरियाणा की राजनीति में भूचाल ला कर रख दिया। आप सुबह से ही देख रहे हैं सोशल मीडिया पर या नेशनल या रीजनल चैनलों पर देख रहे हैं कि बृजेंद्र सिंह जो हिसार से सांसद थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफे के चार कारण जो है वो भी सामने आए, वो भी एक एक करके आपको बताते हैं। लेकिन इससे पहले आप लोगों से अपील है कि अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक को फॉलो ज़रूर करें और साथ ही यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर बताएँ बजाय ताकि सबसे पहले जो है वीडियो आपके पास पहुंच सके। अब बात करते हैं सियासी गलियारों की। आज सियासी गलियारों में अहम खबर हमने आपको सुनवाई। इसके बाद क्या हुआ, पूरी हरियाणा की राजनीति में भूचाल हुआ और बीजेपी भी संशय में थी, आखिरकार ये हो क्या गया है। अभी तक जो सूत्र बता रहे हैं कि एक विकेट बीजेपी की गिरी है, इसके बाद कई विकेटें और जो हैं गिरने जा रही हैं, ऐसा जो है सूत्र बता रहे हैं। राजनीतिक से जुड़े जो लोग हैं वो बता रहे हैं कि कुछ विकेटें जो हैं और गिरना तय हैं। इसमें मुख्य नाम जो है धर्मवीर सिंह का जो है वो भी बताया जा रहा है, भिवानी से सांसद है, उनका नाम जो है वो भी आगे आ रहा है। और अगर जो रोहतक से सांसद अरविंद शर्मा की टिकट कटती है, रोहतक से सांसद अरविंद शर्मा की टिकट कटती है तो वो भी कांग्रेस के पाले में जा सकते हैं और कांग्रेस उन्हें करनाल से लोकसभा का उम्मीदवार बना सकती है। एक बड़ी और अहम खबर, अगर जो सांसद की टिकट कटती है अरविंद शर्मा की तो वो करनाल से कांग्रेस की टिकट से चुनाव लड़ सकते हैं, ऐसा जो है पार्टी के सूत्र बता रहे हैं। जैसे हमने ये खबर फ्लैश की तभी से जो है राजनीतिक पंडितों का जो है हमारे पास टेलीफोन आया, उन्होंने अपनी बात जो है हमारे हमारे सामने शेयर रखी और एक एक करके जो है उन्होंने बताना शुरू किया कि हरियाणा की राजनीति में और भूचाल कैसे जो है आ सकता है। बड़ी खबर यह है कि मौजूदा सांसद पार्टी के बड़े नेता जो हैं एकदम बीजेपी को छोड़कर कांग्रेस ज्वाइन कर लेते हैं और वहां जाकर अपने मन की जो है भड़ास निकाल लेते हैं। हालांकि पहले ही ये अंदेशा लगाया जा सकता था, लगाया गया था कि ये कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे, क्योंकि चौधरी वीरेंद्र सिंह ट्रेजरी किंग है और बड़ा नाम जो है राजनीति में है और करीब जो हमने एनालिसिस किया है बयालीस साल वो कांग्रेस पार्टी में रहे हैं और जींद जींद के आसपास उनका अपना रुतबा है, अपना वर्चस्व है, इसलिए जो है पांच बार विधायक और तीन बार जो है पार्टी से सांसद रहे हैं। तो आज उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन किया है तो जाहिर तौर पर जींद के आसपास का इलाका, हिसार के आसपास का इलाका जो है उसको भुनाने की कोशिश करेंगे, अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगे और उचाना उचाना से हमेशा जो है चुनाव लड़ते रहे हैं और उचाना को भी जो है अपनी साइड लाने की कोशिश करेंगे। लोग उनका घर वापसी का, खासकर कांग्रेस के लोग जो हैं घर वापसी का उनका अच्छा जो है मैसेज दे रहे हैं और उन्हें कॉन्ग्रेचुलेशन कर रहे हैं। इसी बीच दुष्यंत चौटाला दुष्यंत चौटाला क्योंकि जेजेपी के नेता है और बार बार वीरेंद्र सिंह ये कह रहे थे जेजेपी और बीजेपी का गठबंधन रहा तो वो पार्टी छोड़ देंगे। आज पार्टी छोड़ दी उनके बेटे ने और वीरेंद्र सिंह जो है कभी भी राहुल गांधी के नेतृत्व में पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी एक बड़ी और अहम खबर है। और मामला यहाँ पर भी फंस गया है कि क्या जेजेपी और बीजेपी का गठबंधन पार्टी को खराब करेगा या बीजेपी अभी भी जेजेपी के गठबंधन में रहेगी या जेजेपी अकेला जो है फैसला ले सकती है, क्योंकि बृजेंद्र सिंह ने जैसे ही पार्टी छोड़ी, पार्टी के बाद जो है पत्रकारों से मुखातिब हुए और उसके बाद उन्होंने चार मुख्य कारण जो है पार्टी छोड़ने के बताए। उसमें एक बीजेपी और जेजेपी का गठबंधन है, दूसरा किसान आंदोलन है, तीसरा महिला जो खिलाड़ी धरना दे रही थी उनके पक्ष में आवाज़ उठाना और बीजेपी का कोई भी नेता उनके पक्ष में खुलकर नहीं आया, एक ये भी जो है वजह बताई जा रही है। और चौथी और अहम वजह अग्निवीर योजना, इसको लेकर भी जो है उनके मन में एक ऐसा हैज था जैसा कि वो बता रहे हैं, वो उसी के चलते जो है चार वजहों के चलते जो है इन्होंने पार्टी छोड़ने की घोषणा की। दुष्यंत चौटाला ने ट्वीट किया है, क्योंकि बार बार दुष्यंत चौटाला जो है पत्रकारों से रूबरू हो रहे हैं और अपनी बात जो है रखने हैं। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल यानी कि एक्स पर एक बात लिखी है, दर दर जाकर दुआ बदलते हैं, दर दर जाकर दुआ बदलते हैं, लोग खुद नहीं बदलते हैं बल्कि खुदा बदलते हैं। ये उन्होंने ट्वीट किया है, यानी कि इशारों इशारों में चौधरी बीरेंद्र सिंह पर कटाक्ष किया है। बड़ी और अहम खबर, बड़ी खबर यह है कि दो तीन विकेटें जो है बीजेपी की ओर गिर सकती हैं। और इधर कुमारी शैलजा ने भी जो है बधाई दी है। उन्होंने, उनका कहना है कि आज मेरे लिए हर्ष का विषय है कि चौधरी बीरेंद्र सिंह जो है पार्टी में आ रहे हैं और मेरा उस परिवार के साथ बरसों का नाता है और आज बड़े हर्ष का विषय है कि आज पूरा परिवार जो है कांग्रेस ज्वाइन करने जा रहा है। तो बड़ी अच्छी बात ये कुमारी शैलजा लिख रही हैं, ट्वीट जो है किए जा रहे हैं। उधर नायब सिंह सैनी का भी बयान है कि हमने तो उनको जो है पूरा मान सम्मान दिया था, लेकिन उनका मन जाने आखिरकार हुआ क्या है। इधर जेजेपी, आज जेजेपी जो है खुशियां मना रही है। जेजेपी के मन में लड्डू फूट रहा है कि अब हिसार सीट जो है बड़ी आसानी से है बीजेपी उनको दे सकती है और उचाना सीट पे भी वो जो है चुनाव लड़ सकते हैं। और जेजेपी के लिए आज खुशियों भरा दिन है कि जिस चीज़ को बार बार वो सोच रहे थे, कह रहे थे कि आखिरकार क्या होगा, तो आज खुद ही जो है बृजेंद्र सिंह पार्टी छोड़ गए हैं। और ट्रेजरी किंग की बात कर रहे हैं वीरेंद्र सिंह, आपको पता है सर छोटू राम के नाती हैं और किसान, किसानों के बारे में बार बार जो है बात करते रहे हैं। और जितने भी आ, आप कहें कि हरियाणा के नेता हैं, चाहे ओम प्रकाश चौटाला रहे हैं, चाहे दूसरी पार्टियों के नेता रहे हैं, सबके साथ उनके अच्छे संबंध रहे हैं। और जब बीजेपी पार्टी उन्होंने ज्वाइन की थी और बीजेपी के बड़े नेताओं को एक बात जरूर कह दी थी कि वो गांधी परिवार के बारे में कुछ नहीं बोलेंगे, क्योंकि गांधी परिवार के साथ बरसों का उनका नाता रहा है, सिर्फ मनमुटाव उनका नेताओं के साथ रहा है, पार्टी के साथ मनमुटाव नहीं रहा। और बड़ी बात यह है कि हरियाणा के जो सीएम रहे हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उनको भी राहुल गांधी या राहुल गांधी के जो पिता हैं, जो बड़े नेता हैं, उनके साथ मिलवाने में वीरेंद्र सिंह का भी हाथ रहा है। वीरेंद्र सिंह ने ही मिलवाया था और सक्रिय राजनीति में जो है वीरेंद्र सिंह ही लेकर आए थे, लेकिन आ, मन में खटास जो है पैदा होती चलेगी वीरेंद्र सिंह और भूपेंद्र सिंह में, इसलिए दोनों जो है अलग अलग होते चले गए। और आखिरकार बयालीस साल बाद उन्होंने कांग्रेस छोड़ 2014 में बीजेपी ज्वाइन कर ली और बीजेपी ज्वाइन करने के बाद आज तक भी उन्होंने गांधी परिवार के बारे में कोई भी ऐसी बात नहीं कही जो गांधी परिवार को चुभे। और आज जैसे ही उन्होंने पार्टी ज्वाइन करने की, उनके बेटे ने पार्टी ज्वाइन करने की घोषणा की, तो खुद जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उन्होंने स्वागत किया, उनका दिल खोल कर स्वागत किया और उन्होंने खुद भी कहा है कि वीरेंद्र सिंह का जो है वो भी स्वागत है और वीरेंद्र सिंह जो है वो भी आ सकते हैं। और बड़ी खबर यही है कि दो तीन जो है बीजेपी के नेता वो ज्वाइन कर सकते हैं, बीजेपी के मौजूदा सांसद जो है ज्वाइन कर सकते हैं। हरियाणा की राजनीति में बड़ा भूचाल और एक एक करके जो है खबरें जो है सामने आती रहेंगी। जब बीजेपी के नेताओं का भी बयान जो है खुलकर सामने नहीं आया, मुख्यमंत्री का बयान जो है सामने नहीं आया, साथ ही बीजेपी पार्टी के बड़े नेताओं का बयान अभी तक खुलकर सामने नहीं आया। लेकिन अब जो है पार्टी को अंदर ही अंदर ये डर सता रहा है कि कहीं और जो सांसद हैं वो ना भाग जाए। अब सोच समझकर बीजेपी पार्टी टिकटों का बंटवारा करेगी, क्योंकि पैनल में जो नाम थे और आज बृजेंद्र सिंह का बाहर जाने के बाद अब कुछ सोच समझ के जो है पार्टी फैसला लेगी और जो पैनल में नाम किए हैं वो भी जो है शायद बदले जा सकते हैं। चुनाव की घोषणा जो है मात्र चार या पाँच दिनों में होने वाली है। उससे पहले पहले जो है पार्टी ने अपने उम्मीदवार घोषित करने हैं। कांग्रेस ने भी अभी जो है अपनी लिस्ट रोक ली है, क्योंकि अब फेरबदल होना ज़रूरी है और फेरबदल होना जारी भी है। और अभी अभी आगे देख सकते हैं कि बीजेपी की कितनी विकेटें जो है गिर सकती हैं। आपको अगर ये खबर हमारी ठीक लगी हो, हमारा कुछ भी अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। नमस्कार।